दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो Filmi Opinion. तो अभी हम रिव्यू करेंगे सरदार उधम मूवी का जो रिलीज़ हुआ है आज रात बारह बजे के करीब अमेज़न प्राइम में। तो अभी मैंने इसको देखना ख़त्म किया तो करीब करीब अभी रात के साढ़े तीन चार बज रहे हैं और दो घंटा पैंतालीस मिनट का कुल मिला के ये फिल्म है, तो काफ़ी बड़ी फिल्म थी। लेकिन देखने के बाद इतना रात को भी मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ आपके साथ क्योंकि मुझे जो है ये नींद आने वाली आज रात नहीं है, क्योंकि इस फिल्म का जो लेफ्ट ओवर है ना, ये फिल्म का एक जो हैंगओवर है, ये काफ़ी दिन तक हमारे दिमाग में रहेगी। ये आपके साथ भी होगा, ये मैं एकदम दावे के साथ बोल सकता हूँ। दोस्तों, सुजीत सरकार का ये जो फिल्म है ना, ये फिल्म को बहुत प्यार से और बहुत इमोशनल तरीके से इसको बनाया गया है। अब देखिए, फिल्म के बारे में तो डिटेल में बात करेंगे, लेकिन सुजीत सरकार एक ऐसा नाम है, देखिए उनकी जो फिल्में होती है, जैसे कि मैं पीकू कहूँ या फिर मैं पिंक कहूँ, विकी डोनर कहूँ, हर फिल्म जो है इंसान को छू जाती है। तो ये फिल्म भी वैसा ही एक फिल्म है जो बेसिकली सरदार उधम सिंह की जो लाइफ है उनके ऊपर बनाई गई है, तो उस हिसाब से इसको आप बायोग्राफी बोल सकते हो। लेकिन ये बायोग्राफी बेसिकली इंस्पायर्ड है एक ऐसी घटना के साथ, एक घटना से जिसको हम लोग कभी, मतलब पूरा हिंदुस्तान के इतिहास से कभी नहीं मिट सकता। वो एक काला दिन था, उन्नीस सौ उन्नीस का वो दिन जब पंजाब के जालियांवाला बाग में एक जो हत्या लीला हुआ था, अंग्रेज ऑफिसर जो जनरल डायर ने आके एक छोटा बच्चा से लेके एक बूढ़ा तक सबके ऊपर गोली चलाए, जब एक मतलब शांतिपूर्ण एक प्रोटेस्ट हो रहा था, तो उस घटना को हम लोग कभी नहीं भूल सकते। हजारों में इंडियंस जो है उस दिन मारे गए थे, लेकिन उसको इस फिल्म के अंदर में जो ट्रिब्यूट दी गई है, उस घटना को इतना बढ़िया तरीके से इसमें दिखाया गया है। और उसका रिवेंज लेने के लिए एक छोटा सा बच्चा जो उस दिन रात को अल्टीमेटली बहुत लोगों को आंखों के सामने मरते हुए देखा था, उसका नाम था उधम सिंह। और वो उस दिन ही ठान लिया था कि आज से चाहे दस बीस साल पच्चीस साल लग जाए, मैं जाके इसका जो बदला है जो मैं इसे लूंगा। तो जनरल डायर तो रहे नहीं, लेकिन उस दिन उस घटना का इंस्ट्रक्शन, वो फायरिंग के इंस्ट्रक्शन देने वाला जो अफसर था मिचेल ओडायर, तो उनको मार के उधम सिंह ने लंदन में जाके ये बदला जो है वो लिया था। बेसिकली यही फिल्म की कहानी है, यही दिखाया गया है। फिल्म की सबसे बड़ी खासियत है कि फिल्म आपको बहुत ज़्यादा ओरिजिनल लगेगी। फिल्म के सारी चीज़ें, सारी घटनाएं जो है वो किसी भी एंगल से बॉलीवुड फिल्म की जो मतलब ट्रीटमेंट्स होती है, शोर शराबा, मेजर क्राउड सीन्स वगैरह, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत आप बोल सकते हो इसको बहुत शांत, बहुत क्वाइट, बहुत इंटेंस रखा गया है। पूरा फिल्म जो है उस हिसाब से बनाया गया है। तो फिल्म का जो मतलब स्क्रीन प्ले है, रितेश शाह, भाई वाह, मतलब क्या लिखा है शुभेंदु भट्टाचार्य या रितेश शाह ने इस कहानी को लिखा है। इससे पहले उन्होंने पिकू जैसे फिल्म की कहानी उन्होंने लिखा था, या फिर आप पिंक की कहानी बोलो, ये सब वो स्क्रीन पे लिखे थे। तो उनका हाथों से और एक मतलब नगमा छूटा है ये बेसिकली। और साथ ही में अगर मैं डायलॉग्स की बात करूँ तो वो भी काफ़ी काबिल तारीफ़ है, मतलब ब्रिलियंट डायलॉग्स, ब्रिलियंट राइटिंग और सारे मतलब स्क्रीन प्ले वगैरह। लंदन का जो रिक्रिएशन किया गया है, मतलब उस टाइम में नाइनटीन फोर्टीज़ का जो लंदन दिखाया गया है, वो मतलब आपको लगेगा you are watching a Hollywood movie जो लंदन में based out of London and on that time period film के हिसाब से। जो इसका जो कलर ग्रेडिंग है बहुत सूदिंग है, आंखों को बहुत आपको मतलब आप बोल सकते हो कि you will be glued into your mobile screen, कि आपको एकदम ब्लू, एक टर्क्विश ब्लू टाइप का एक बैकग्राउंड हर वक्त दिखेगा, साथ में एक ब्राउनिश एक कलर टोन आपको दिखेगा जो बहुत बढ़िया लग रहा है देखने में। तो ये ब्रिलियंट वर्क है। और अगर मैं बात करूँ vickykaushal की तो मैं क्या बताऊं यार, वो vickykaushal ये कैरेक्टर में इतना फिट बैठते हैं हर स्टेज ऑफ लाइफ, मतलब ही लिव्ड अराउंड 40-41 इयर्स, तो हर स्टेज में मतलब वो बचपन में कैसा जैसा था, उसके बाद वो जवानी में जैसा हुआ, and finally in the time of death जब उसको आ, फांसी दे दिया गया लंदन में, तब तक उसका जो चेंजेस है हर जगह में वो अपना भेष बदलता था, रूप बदलता था, हर चीज़ को एकदम बा-, मतलब बाखूबी से एकदम माइन्यूटली उसको फॉलो किया गया है। तो ये बहुत आप बोल सकते हो कि बहुत ही टाइम लेके, बहुत रिसर्च करके, बहुत इत्मीनान के साथ ये फिल्म बनाया गया है। वो ठहराव आपको नज़र आएगा। और साथ में अगर मैं कहूँ इसका म्यूज़िक, भाई शांतनु मोइत्रा इज़ ग्रेट, मतलब इतना बढ़िया उन्होंने म्यूज़िक दी है, इसका बैकग्राउंड स्कोर वगैरह इतना खास बनाया है ना, आप इसको देखोगे ना आपको कानों को सुकून मिलेगा, आपको दिल का एक ऐसा मतलब महसूस होगा कि कितना मतलब अत्याचार जो है वो हमारे इंडियंस के ऊपर हुए हैं, जिसको आज के डेट में भी, अ, ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है आज के डेट में भी एक अपोलॉजी लेटर तक नहीं दिया है। 100 साल के ऊपर हो गया उस घटना की। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, वो आपको मैं श्योर, एक चीज़ तो मैं एकदम कंफर्म हूँ, ये फिल्म देखने के बाद आप उधम सिंह का नाम तो डेफिनेटली आप गूगल करोगे। ये आपको मजबूर कर देगी उनके बारे में जानने के लिए, ये आपको मजबूर कर देगी उसके बारे में और सोचने के लिए। तो ये एक ऐसा फिल्म का एक ऐसा इम्पैक्ट होता है। तो बॉलीवुड फिल्में देखिए, बॉलीवुड में उधम सिंह के ऊपर फिल्म पहली बार बनाया ऐसा नहीं है। मुझे याद है कि राज बब्बर साहब का भी एक फिल्म था, लेकिन वो पूरा एक बॉलीवुड मसाला मूवी था जहाँ पे आपको जूही चावला दिखेंगे और अंग्रेज ऑफिसर्स के किरदार में एक्चुअली जनरल डायर के किरदार में टॉम ऑल्टर दिखेंगे, जो बेसिकली वो, अ, जैसे होते हैं ना उन लोगों का एक्शंस, मतलब, अ, अंग्रेजी एक्सेंट में हिंदी बोलना, उस किस्म का ट्रीटमेंट आपको दिखेंगी वहाँ पे। लेकिन इसमें एकदम ऑथेंटिक, एकदम जेन्युइन दिखाया गया है। जितने भी अंग्रेज ऑफिसर्स यहाँ पे काम किया है, हर एक ने अंग्रेजी में ही अपने डायलॉग बोले हैं। अब बोल सकते हो कि फिर तो दर्शक जो है वो समझेंगे कैसे? दर्शक को समझने के लिए एक जो है वहाँ पे बेसिकली एक इंटरप्रेटर को रखा गया है जो उधम सिंह को भी समझा रहे हैं, एट द सेम टाइम दर्शक को भी समझा रहे हैं। तो बहुत ही खास एक मूवी है। मैं तो अभी से आपको दो चीज़ प्रेडिक्ट कर सकता हूँ, इस फिल्म का नेशनल अवार्ड तो पक्का है, और दूसरा चीज़ जो मैं कहूँगा इसमें अब कितने होने वाले हैं वो एक गेसिंग वाली बात है। दूसरा मैं कहूँगा कि हर साल 26 जनवरी और 15 अगस्त के दिन ये फिल्म कोई ना कोई चैनल कभी ना कभी हर साल जो है वो प्ले करेगी, और बाद में इसको एक नेशनल आप बोल सकते हो इंटीग्रिटी के ऊपर एक महान फिल्म जो है वो माना जाएगा। इतना मैं आज से आज के दिन में ही बोल सकता हूँ। दोस्तों काफ़ी खास फिल्म है, इसका नेगेटिव कुछ मैंने नहीं देखा, इसका नेगेटिव कुछ मैं बताने के लायक नहीं हूँ। मैं एक ही चीज़ रिकमेंड करूंगा कि हाईली रिकमेंडेड मूवी है, इसको ज़रूर देखिए, फैमिली के साथ देखिए, बच्चों पे भी इसका असर आएगा, क्योंकि एक बहुत अच्छा जो सीख है जो आखिर में दिया जाता है कि जवानी बहुत मुश्किल से मिलती है, जवानी बहुत मुश्किल से मिलती है, उसको काम में लगाओ, उसको मतलब ज़ाया मत करो। तो उधम लास्ट में अपने आप से पूछता है क्या मैंने अपने जवानी को काम में लगाया या फिर मैंने उसको वेस्ट कर दिया। तो ये काफ़ी खास, काफ़ी बोल सकते हो मोटिवेशनल मूवी है। ऐसा बायोपिक बहुत कम बनते हैं, ऐसा नहीं है कि इसके ऊपर मतलब ऐसे पेट्रियोटिक कैरेक्टर्स के ऊपर बायोपिक नहीं बने हैं, लेकिन इसमें जो दिखाया गया है वो काबिल तारीफ़ है। रिक्वेस्ट है आपसे इस फिल्म को देखिए, रिव्यू अगर पसंद आता है तो रिव्यू को लाइक एंड शेयर कीजिए, चैनल में नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं आपके साथ मेरा अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।